Florence nightingale का जन्म 12 मई 1820 में हुआ था। Florence nightingale आज की आधुनिक Nursing सेवा में अग्रगणी थे। वो एक लेखक और सांख्यिकीविद भी थे। उन्हें the lady with the lamp का खिताब दिया गया था। Florence nightingale का जन्म एक अभिजात परिवार में हुआ था। उनके पिता थे विलियम एडवर्ड nightingale और माता थे फ्रांसिस nightingale. अपने जीवन काल के दौरान उन्होंने 1853 से 1854 तक लंदन में Care of Sick Gentlewomen Institute में एक तत्वावधायक के रूप में काम किया था। 1855 में उन्होंने नर्स प्रशिक्षण के लिए फंड कलेक्ट करना शुरू कर दिया और उनके कठिन परिश्रम के बाद सन 1859 में nightingale ने 45,000 पाउंड एकत्र किए थे। बाद में उन्होंने भारत के ग्रामीण लोगों के स्वास्थ्य पर रिसर्च किया, जो भारत में बेहतर स्वास्थ्य सेवा प्रदान करने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। उन्होंने इंग्लैंड की स्वास्थ्य प्रणाली को बढ़ावा देने में विशेष भूमिका निभाई। 1859 में उन्हें रॉयल स्टैटिस्टिकल सोसाइटी के पहले श्रेणी के सदस्य चुने गए थे। 1860 में लंदन में सेंट थॉमस अस्पताल में एक पूर्ण कैरियर के रूप में Nursing सेवा को स्थापित करने के लिए उन्होंने nightingale training school की स्थापना की, जिसका वर्तमान नाम है Florence Nightingale School of Nursing. उन्होंने 1866 में डॉक्टर एलिजाबेथ ब्लैकवेल के सहयोग से न्यूयॉर्क में महिला मेडिकल कॉलेज की स्थापना की। इसके अलावा उन्होंने विभिन्न समय पर Nursing पर किताबें भी लिखी। उन्हें कई पदक और खिताब से सम्मानित किया गया था। 1883 में रानी विक्टोरिया ने उन्हें रॉयल Red Cross पदक से सम्मानित किया। उन्हें 1907 में पहली महिला के रूप में order of merit दिया गया था। सन 1908 में उन्होंने लंदन शहर की ऑनररी फ्रीडम नामक शीर्षक प्राप्त किया था।
इसके अलावा 1974 से उनका जन्मदिन 12 मई को मनाया जा रहा है अंतर्राष्ट्रीय नर्स डे, जिसके माध्यम से स्मरण किया जाता है एक ऐसी महिला को जिन्होंने ये स्थापन किया था Nursing एक पेशा नहीं परंतु एक सेवा है। 13 अगस्त 1910 को लंदन में 90 वर्ष के उम्र में अपने घर पर Florence nightingale की निधन हो गया।